हाय दोस्त, मैं Rainkit wizard और Rainkit wizard study hub में आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं ssc प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चंस यानी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन लेकर आया हूँ, जो इसका प्रैक्टिस सेट वन है और ये प्रीवियस ईयर उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 2020 तक सारे examination में पूछे गए सारे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए हम अपने प्रैक्टिस सेट पे चलते हैं। चलिए, ये रहा पहला क्वेश्चन, पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, characterized by serve self discipline and abstentions from all from all of indulgences typical for religion and reasons. यानी एक ऐसा व्यक्ति जो किसी धर्म में काफ़ी ज़्यादा लिप्त हो और भोग विलास से काफ़ी ज़्यादा दूर हो, उस व्यक्ति को हम क्या कहते हैं? तो उस व्यक्ति को हम एस्थेटिक बोलते हैं। यानी हमारा ऑप्शन नंबर चार सही है। इसका व्याख्या पढ़ लेते हैं। यानी गंभीर आत्मा अनुशासन और भोग के सभी रूपों से परहेज, यानी आमतौर पर धर्म के कारणों से ये चीज़ करने वाले व्यक्ति को हम एस्थेटिक बोलते हैं। एग्जाम्पल में ले सकते हैं, they they live a very aesthetic life, यानी वह एक बहुत ही ठीक, यानी धर्म, धर्म और परहेज वाला लाइफ को व्यतीत कर रहा है। Next question, a statement which is accept as true without, यानी कि ऐसा स्टेटमेंट जिससे खुद को ट्रू यानी सही साबित कर दे, उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको एक्सिमो बोलते हैं। उस, उस स्टेटमेंट को हम एक्सिमो बोलते हैं। इसका एग्जांपल और, और वर्ड मीनिंग का देख लेते हैं। एलेक्जी, एलेक्जी मतलब क्या होता है? शोक गीत, यानी किसी शोक में गाए, गाए हुए गीत को एलेक्जी बोलते हैं। एक्सिमो यानी स्वयं को शुद्ध करना, यानी स्वयं को शुद्ध कर लेना कि मैं ही बेटर हूँ, वो चीज़ को हम बोलते हैं एक्सिमो। एजेंडा यानी एक कार्य सूची होता है जिसको हम एजेंडा बोलते हैं। एलमनेक बोलते हैं, पंचांग को बोलते हैं। ठीक है, तो ये हमारे चारों वर्ड का डिस्क्रिप्शन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन है, to use for the first time, एक ऐसा चीज़ जिसको हम प्रथम बार यूज करते हैं उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं क्रिस्टियन बोलते हैं। यानी वो, वो चीज़ जो कोई भी चीज़ हो उसको हम फर्स्ट टाइम यूज करते हैं उसको हम बोलते हैं क्रिस्टियन। और सारे वर्ड का व्याख्या पढ़ लेते हैं। पेटेंट, पेटेंट एक होता है प्लेट, प्लेट जो होता है कि typically made for the gold और सिल्वर। पेटेंट एक ऐसा प्लेट होता है जो गोल्ड और सिल्वर का बना होता है, वो भी किससे, यानी मेड फॉर स्टीम स्मिटन, यानी वो एक, उम, लोहार से या सोनार के द्वारा बनाया गया प्लेट होता है, यानी पीट कर बनाया गया जो प्लेट होता है। बोकटेन होता है उत्पन्न करना, यानी एक बोकटेन वर्ड है जो बोकटेन मतलब होता है उत्पन्न करना, यानी प्रोड्यूस करना। नेक्स्ट इसी में वर्ड है जनरेट, यानी जनरेट एक वर्ड है जिसका भी मतलब होता है, इसका साइनो वर्ड है क्रिटेन का। तो क्रिस्टियन एक पहली बार जो इस्तेमाल करने या नामकरण करने वाला चीज़ को हम क्रिस्टियन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इम्प्लाई, यानी इम्प्लाई और suggest an idea in addition to literal meanings, कि एक ऐसा आइडिया और एक ऐसा सजेशन जो किसी चीज़ को लिटरल मीनिंग निकाले उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं कैनोट।
यानी कैनोट मतलब क्या होता है हमारा? तो कैनोट मतलब होता है किसी चीज़ का, यानी किसी चीज़ का व्याख्या, यानी आर्थिक रूप से, मतलब एक डिस्क्रिप्शन रूप से उसका नाम दे, यानी अतिरिक्त मतलब निकाले, उसको हम बोलते हैं कैनोट। और एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं। नूब, नूब क्या होता है? नूब मतलब सारांश होता है, यानी किसी चीज़ का सारांश, यानी किसी वर्ड का एक छोटा से बड़ा चीज़ ले जाए सारांश, उसको सारांश बोलते हैं। अतिरिक्त मतलब ये हमारा हो गया कैनोट हो गया। उसके बाद मेलिगन्स जो होते हैं, नुकसान पहुंचाने वाले को हम मेलिगन्स बोलते हैं, यानी as a natural evils, devils बोल सकते हैं। उसके बाद सपोर्ट या दावा करने वाले को भी हम लोग प्रोपोर्ट बोलते हैं। Next question, the right to vote in a political election, the right to vote in a political election को क्या बोलते हैं? तो सफरेज बोलते हैं, यानी एक ऐसा वोट जो पॉलिटिकल इलेक्शन के लिए सत्य हो, उसको हम क्या बोलते हैं? सफरेज बोलते हैं। और भी सारे इसके एग्जाम्पल हैं। फेटर, फेटर मतलब होता है कि पैरों में जो लोहे के, लोहे के जंजीर से बंधा हुआ पैर होता है उसको हम फेटर बोलते हैं, यानी जंजीर में बंधा हुआ। थेट-, थिएटर जो होता है एक नॉर्मल सी, नॉर्मल सी गलियों, गलियों में घूमने वालों, घूमने वालों ठेला गाड़ी जो थिएटर बोलते हैं। और कोर्सी, कोर्सी, कोर्सी जो होता है एक ऐसा व्यक्ति होते हैं जो किसी से बिना मतलब रखे हुए कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं। और सफर का एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं हम। He was an advocate of universal suffrage, suffrage as a basic for social equality. Next question, to expel large quantity और समथिंग रिपीटली एंड this forcibly, यानी कुछ ऐसा है to expel a large quantity कि एक बड़ी मात्रा में किसी चीज़ का क्वांटिटी जो रिपीट और फोर्सिबली यानी किसी चीज़ को ज़बरदस्ती थोपा जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको एस्प्यू बोलते हैं। एस्प्यू मतलब एक ऐसा चीज़ होता है, यानी एस्प्यू, एस्प्यू मतलब होता है कि किसी चीज़ पे कोई चीज़ थोप देना, यानी बेगपूर्वक निकाल देना, बाहर निकाल देना, या किसी चीज़ पे कोई दबाव देकर कोई चीज़ थोप देना, यानी एस्प्यू मतलब। उसके बाद इरुप्ट है। इरुप्ट मतलब क्या होता है? इरुप्ट होता है फट, फटकना, किसी चीज़ को फटकना वगैरह इरुप्ट बोलते हैं। एक्सपेल मतलब बाहर निकाल देना। एक्सपेल का एक और भी सुन, एस एच यू एन जो वर्ड होता है, एक्सपेल का ऑस्ट्रासाइज होता है, आउट्स होता है, ये सारे वर्ड्स हैं एक्सपेल का। उसके बाद पुक जो है, हमारे पुक वर्ड है, तो ओमिट एस्प्यू, यानी ओमिट होते हैं, किसी चीज़ को ओमिट कर देना हमारा पुक, पुक बोलते हैं। उसके बाद एस्पिट्राइज, एस्पिट्राइज इसका चौथा वर्ड है, तो एस्पिट्राइज मतलब होता है स्प्रे करना किसी पे। Next meaning be appropriate of applicable, यानी अप्रोप्रिएट कुछ चीज़ उपयोग, अप्रोप्रिएट मतलब उपयुक्त हो, एप्लीकेबल यानी उपयोग करने लायक, तो उसको क्या कहते हैं हम? तो उसको हम कहते हैं एपार्टेन। एपार्टेन, एपार्टेन मतलब होता है किसी चीज़ को हम, मतलब वो इतना उपयुक्त हो कि हम उस चीज़ को एप्लीकेबल कर सके, यूज कर सके, अप्लाई कर सकें। इन जैसे एग्जांपल में है, in institutional arrangements which is appertain under the system, कि यह, यह इंस्टीट्यूट का जो अरेंजमेंट है इतना अपरटेन है कि हम इस सिस्टम के अंदर ये चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। Next question, In a way that is a clear of obvious to the eyes and mind. एक ऐसा चीज़, एक ऐसा चीज़ जो साफ साफ हमारे आँख और दिमाग में ये चलता रहे या हम लोग से ये साफ क्लियर हो कि ये चीज़ क्या है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो मैनिफेस्टली बोलते हैं। वो चीज़ को हम मैनिफेस्टली बोलते हैं। जो आँख या दिमाग के लिए स्पष्ट है यानी प्रकट है उसको हम मैनिफेस्टली बोलते हैं। अब्सट्रू, अब्सट्रू और अब्सट्रू एक ऐसा वर्ड है जिसको समझा नहीं जा सकता। कलेंडा, क्लैंडिस्टिन होता है, जिस एक ऐसा व्यक्ति क्लैंडिस्टिन होते हैं जो कल किसी का राज खोलने वाले हैं, उनको हम क्लैंडिस्टिन बोलते हैं। यानी किसी का राज यानी गुप्त चीज़ खुल जाए उसको क्लैंडिस्टिन बोलते हैं। उसके बाद कोवर्टली होता है, यानी कोवर्टली यानी कोई चीज़ हिडन हो, कंसील्ड होता है कोवर्टली। ये एग्जाम्पल में he claims that he is completely committed to the project yet he claims, he claims that, उन्होंने क्लेम्स किया कि he is completely committed to the project yet, कि उन्होंने अभी पूरी तरह से जो हमारा प्रोजेक्ट है उसको नहीं किया है येट अब तक। This is the manifestly untrue, ये बिल्कुल ही असत्य है। Next question, the rejection of all religious and the moral principles, मतलब एक ऐसा, एक ऐसा तिरस्कार जो ऑल मतलब सभी के सभी धर्म को एंड मोरल प्रिंसिपल यानी सभी धर्म और जाति को रिजेक्ट करे। इन दिस बिलाइफ यानी believe, belief that life is meaningless, कि वो इन धर्म और जातियों से अपना जीवन का कोई अस्तित्व ही नहीं रखता हो, उस इंसान को क्या, क्या बोलते हैं हम, तो उस, इस, उस इंसान को हम बोलते हैं निहिलिज्म, निहिलिज्म बोलते हैं। उस इंसान को हम निहिलिज्म बोलते हैं। वो व्यक्ति जो किसी धर्म यानी सभी धर्म और नैतिक स्थितियों को अस्वीकार कर दे या किसी पे विश्वास ना रखे कि जीवन एक व्यर्थ चीज़ है, उसको हम निहिलिज्म बोलते हैं। एग्जाम्पल में his implicit nihilism and this aggressions of global. Next word, the resolve, the resolve and sentence in this it components a part of describe their synthetic role. एक ऐसा रोल रिजॉल्व यानी किसी चीज़ को रिजॉल्व यानी दोबारा से किसी चीज़ को व्यक्त करके उसको सुधारना। In a sentence is components part of this describe यानी उस चीज़ को व्यक्त करना। There is a synthetic role, उस सिंथेटिक रोल को हम क्या बोलते हैं, तो उस सिंथेटिक रोल को पारसी बोलते हैं। उस सिंथेटिक रोल को हम क्या बोलते हैं, पारसी बोलते हैं। यानी विभक्त करना, रिसॉल्व करना, विभक्त करना, पारसी। अब पार्सल है इसमें डिस, डिसेट भी, डिस्केक्ट भी है, एनोटोमाइज भी है और सेनेथाइज भी है। तो ये सारे ऑप्शन हमारे गलत हैं। पैरासाइज जो है ये बिल्कुल सही है। पैरासाइज का वर्ड क्या होता है, इसका हिंदी व्याख्या देख लेते हैं। हिंदी क्या होता है, पैरासाइज मतलब जो एक वर्ड को खंडित करके समझाए, उसकी व्याख्या करे। Reduce something, reduce something in amount और extend by a regular series of step, यानी रिड्यूस किसी कोई भी वस्तु, यानी रिड्यूस, रिड्यूस मतलब क्या होता है, किसी चीज़ में कमी करना यानी उसको तोड़ना, तोड़ के कमी करना, उस टाइप को हम रिड्यूस बोलते हैं। तो रिड्यूस समथिंग इन साइज, किसी के साइज में, किसी के अमाउंट मतलब क्वांटिटी में और एक्सटेंड यानी उसके फैलाव में कम कमी को हम क्या ग्रेजुअल यानी ग्रेजुअली मतलब लगातार धीरे धीरे सीरीज में हम कमी कर रहे हैं, उस स्टेप को हम क्या बोलते हैं, तो उस स्टेप को हम बोलते हैं विटल बोलते हैं। यानी किसी भी थिंग्स में धीरे धीरे किसी चीज़ का कमी या उसके मात्रा में कमी या उसके एक्सटेंस में कमी को हम विटल बोलते हैं।
क्या होता है? आकार या राशि या सीमा में कुछ कमी करना को ही म्यूटल बोलते हैं, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल है the short list, if the short list of 15 was whittled down to 5। Next question, senseless talk और राइटिंग, एक मूर्खतों, मूर्खतों की तरह बात करना और लिखना, उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं ब्लैडरेस बोलते हैं। ब्लैडरेस एक ऐसा व्यक्ति होता है जो मूर्खों की तरह बात करता है और लिखता है। अब इसका व्याख्या पढ़ लेते हैं। The question is not whether these claims are bladderous. Next question, the break up into a small part as a result of impact of decay. क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि ब्रेक अप मतलब किसी चीज़ को तोड़ देना, इनटू अ स्मॉल पार्ट यानी छोटे छोटे पार्टों में, as the result of impact, और जो उस रिजल्ट से इम्पैक्ट मिले उसको हम डिकी कहते हैं, यानी वो डिकी होता है, ठीक। तो उसको हम क्या कहते हैं? तो ये हमारे कौन से हैं? तो ये हमारे डिसइंटीग्रेट हैं। डिसइंटीग्रेट यानी टुकड़े टुकड़े कर देना, टुकड़े टुकड़े कर देना, इसको हम डिसइंग्रेट, डिसइंटीग्रेट बोलते हैं, ठीक है। तो और डिसहार्मोनी क्या होता है? मतलब एक ऐसा मतलब बेसुरपान होता है। डिस हार्मोनी मतलब हो, होता है जो हार्म पहुंचाए, और डिसहार्मोनी मतलब ना, यानी जो हमारे लिए फ़ायदेमंद ना हो लेकिन हमें हार्म ना भी पहुंचाए, उसको हम डिसहार्मोनी बोल सकते हैं। बेसुरापन होता है डिसहार्मोनी, यानी हार्मोनी अब एक इंस्ट्रूमेंट भी होता है, वो भी होता है। पैतृक संपत्ति में वंचित होता है। डिस डिसइनहेरिटेड मतलब होता है पैतृक संपत्ति में वह व्यक्ति जो पैतृक संपत्ति यानी अपने बाप दादाओं की संपत्ति में जो विविक्त, उसको हम बोलते हैं डिसइनहेरिटेज बोलते हैं। डिस डिन इनग्रेट बोलते हैं बदनाम करना किसी को। बैक, बैक बिट डिफेम मतलब क्या होता है, इस, इसका भी मतलब होता है बैक बिट डिफेंस मतलब होता है बदनाम करना। चलिए नेक्स्ट इसका बताते हैं व्याख्या क्या है। Next question, a search, a search for a collect anything, a search for a collect anything usable from discard, discarded wastage, मतलब एक ऐसा चीज़ को कलेक्ट करना कि जो कुछ चीज़ जिसमें से यूजेबल भी हो, मतलब उपयोग, उपयोग करने लायक हो, आज जो कुछ कूड़ा में फेंकने लायक भी हो, उस चीज़ को कलेक्ट करना। तो वो कौन कलेक्ट करते हैं, तो उनको क्या कहते हैं जो कलेक्ट करते हैं, तो उस, उनको बोलते हैं स्केवेंज बोलते हैं। स्केवेंज, स्केवेंज जो होते हैं हमारे, वो क्या होते हैं, ये कि हमारे कूड़े करकट को इकट्ठा करते हैं। स्केवेंज यानी कूड़ा करकट को इकट्ठा करने वालों को स्केवेंज बोलते हैं। उसके बाद डिस्प्रेस बोलते बोलते हैं, यानी कूड़ा करकट को जो बिखेर देता है उसको डिस्प्रेस बोलते हैं। स्ट्रू इंटरस्पेयर्स बोलते हैं, स्पार्ड बोलते हैं, डिस डिसस्पैट बोलते हैं यानी बिगाड़ना, मीन्स स्केटर बोलते हैं यानी बिगाड़ देना, बिखराव कर देना, फैलाव मतलब स्ट्रेच यानी डिफ्यूजन बोलते हैं। Next question, one who dies without will, एक ऐसा व्यक्ति जो मर जाए बिना अपना निर्वसीयत को, उसको हम क्या बोलते हैं, तो इंटेस्टी बोलते हैं। यानी उस व्यक्ति का मर जाना, जो किसी का, जो अपना वसीयत किसी के नाम ना कर पाए उसको हम बोलते हैं इंटेस्टी बोलते हैं। यानी एग्जाम्पल में एब्डिक्टेड, एब्डिक्टेड मतलब पहला, एब्डिक्ट मतलब रिलिंक्विश होता है, एब्डिक्ट होता है, फॉरगिविंग होता है, बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं। तो एब्डिक्ट मतलब त्याग देना, इंटेस्टी निर्वसीयत होता है, जिसका निर्वसीयत मतलब उसका जो, जो भी था हेरिटेज वो मतलब किसी के नाम पे ना हो, वो फिर भी वो मर जाए तो उस चीज़ को, उस व्यवस्था को हम इंटेस्टी बोलते हैं। फॉर्चुनेट बोलते हैं मतलब सौभाग्य, सौभाग्यपूर्ण जो होता है काम उसको फॉर्चुनेट बोलते हैं। डिस्परेट मतलब निराश करना, हताश करना, यानी डिस्परेट यानी डिजेक्टेड कर देना, ये सारे रिजेक्टेड, डिजेक्टेड, डिस्परेट, ये सारे सेम वर्ड हैं। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। To, to to causes, to causes a process of और एक्शन टू बीइंग, मतलब एक ऐसा कॉज प्रोसेस जो किसी एक्शन का स्टार्टिंग हो उसको क्या बोलते हैं, यानी उसको क्या बोलते हैं जो किसी कॉजेज और प्रोसेस इनिटेट बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, इनिटेट बोलते हैं। यानी इनिटेट मतलब आरंभ करना, स्टार्ट बिगिनिंग इम्पल, इम्पल मतलब होता है उत्तेजित करना, इन इंसाइट, इंसाइट करना वगैरह करना। इमली इमिटेट मतलब होता है नकल करना, नकल उतारना, मतलब मिमिक, मिमिक्री जो होता है, मिमिक्स करना है या कॉन्स्पिरेट करना, वो यही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेड और डन इन द ट्रेडिशनल और ओरिजिनल वे, मतलब कुछ में कुछ ऐसा बनाना जो हमारे एकदम ट्रेडिशनल और ओरिजिनल वे मतलब एक वास्तविक रूप में हो, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं, उसको हम ऑथेंटिक बोलते हैं। पारंपरिक या मूल तरीके से बने, बनाया गया या किसी, मतलब किसी चीज़ से पारंपरिक रूप से बनाया गया उसको हम ऑथेंटिक बोलते हैं। यानी made for done in this traditional और ओरिजिनल वे, यानी उसको बोलते हैं ऑथेंटिक। ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। I do not, I don't know if you, if the painting is authentic. A plant leaf और flowers becoming lamp, leaf, sorry limp. A plant एक पौधा जिसका पत्ता और फ्लावर्स बिकॉम अ लिम्स, यानी इसको क्या हम बोलते हैं, इसको हम विल्ट बोलते हैं। एक पौधे पत्ता या फूल या निर्जीव का बन जाना उसको हम बोलते हैं wilt. Cut flower will soon wilt without water. ठीक है, next question, systematic study of election trade, election trade, यानी एक सिस्टमेटिक तरीका से जो हमारे इलेक्शन ट्रेड होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, एस पी एस पेसिफिलोजी बोलते हैं। पेसिफिलोजी को हम बोलते हैं systematic study of election trends. पढ़ लेते हैं क्या। आर्कियोलॉजिकल मतलब हो रहा पुरातत्व विज्ञान होता है आर्कियोलॉजिस्ट। उसके बाद होता है पेसियोलॉजी मतलब कृत्रिम यानी मिथ्य या नकली तरीके से जो वोटिंग वगैरह होता है वो हमारे होते हैं, उसको बोलते हैं पेसिफिलोजी। उसके बाद होता है एटमोलॉजी मतलब कीट पतंगों को जिसमें अध्ययन किया जाता है एटमोलॉजी बोलते हैं। उसके बाद एस्थेटोलॉजी बोलते हैं, eschatology the study of the last a part of life of death, यानी परलोक सिद्धार्थ करने वाले जो लोग होते हैं उनके जो, उनके लिस्ट होते हैं उसको हम, उस अध्ययन को हम बोलते हैं एस्थोलॉजी।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि कन्फर्मिटी टू फैक्ट, यानी किसी चीज़, किसी कोई सच्चाई का कन्फर्मिटी करने को क्या बोलते हैं, तो वेरासिटी बोलते हैं। वेरासिटी मतलब किसी का सच्चाई जान लेना। रिलेटिव तो सिंसेरिटी, रिलेटिव मतलब किसी चीज़ का सिंसेरिटी का रिलेटिव जान लेना। डिस्क्रीट धोखा होता है, चीट एंड उसका चीट और डिसेप्शन इसका जो धोखा का सेनो है। हाइपोथेटिस जो है अनुमान लगाना, एस्थेटिज्म जो होता है ये भी अनुमान लगाना होता है। थ्योरी सिद्धांत होता है, डोक्ट्रिन ये भी हमारा सिद्धांत ही होता है। धन्यवाद। और ये आपका वन हंड्रेड सब्स्टिट्यूशन का पहला सेट संपन्न हुआ। इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।